चलिए दोस्तों, स्वागत है फिर से आपका अपने चैनल SkS Tips में। आ गया हूँ आपके लिए एक और बहुत ही इंटरेस्टिंग वीडियो लेके, जो कोई पाई में बहुत ही इंटरेस्टिंग अपडेट आ चुका है। आपको कैसे Wallet generate करना है, कैसे KYC करना है, तो मैं आपको पूरी इन्फॉर्मेशन इस वीडियो में दूंगा। जैसे हमने पिछली वीडियो में मैंने आपको बताया था कि आप, आप अपने पाई कैसे लॉकअप कर सकते हो। ये वाली ऑप्शन में जाएंगे लॉकअप में। जैसे देखिए मैंने अपने 90% पाई एक साल के लिए लॉक करे हुए हैं। और जैसे मैं आपको कल भी पुरानी वीडियो में मैंने बताया था कि आप अपने पाई लॉक इन कर सकते हैं अकॉर्डिंग टू your customization. अगर आप अपने घर में कोई 2 से 3 मोबाइल से पाई माइन कर रहे हैं तो आप उनसे लॉक इन पीरियड कम कर सकते हैं, एक किसी मोबाइल से लॉक इन पीरियड बढ़ा सकते हैं और पाई की परसेंटेज भी बढ़ा सकते हैं, ताकि आपको इन फ्यूचर जब पाई और बढ़ जाएगा तो आपको उसके और हायर रेट मिले। तो आप ये अगर 2-3 फ़ोन से कर रहे हो पाई माइनिंग तो आप ये कस्टमाइजेशन कर सकते हैं। फिर भी दोस्तों आपको कोई डाउट होगा, कोई क्वेश्चन होगा, आप कमेंट करना, मैं आपको उसका 100% रिप्लाई कर दूंगा। तो ये था पाई लॉकअप का। अब पाई आपको कैसे Wallet generate करना है और KYC कैसे करना है, तो चलिए उस पर चलते हैं। आपको ये 3 डॉट पे क्लिक करना है, यहाँ पे आपको पाई ब्राउज़र डाउनलोड करना पड़ेगा। ये दोस्तों मैंने ऑलरेडी डाउनलोड करा हुआ है, तो ये आपको लेके जाएगा प्ले स्टोर पे, जहाँ से आपको पाई को, पाई ब्राउज़र को डाउनलोड करना होगा। तो मैं sign in into Pi browser कर देता हूँ यहाँ पे। तो ये देखिए ये गूगल प्ले स्टोर पे लेके जाता है, बट मैंने अभी पाई ब्राउज़र डाउनलोड कर लिया है, तो इसलिए ये मेरे को सीधा पाई ब्राउज़र पे लेके जाएगा। आपको पहले पाई ब्राउज़र डाउनलोड करना है। जब आप डाउनलोड कर लोगे दोस्तों तब आपको ऐसा इसका इंटरफेस दिखेगा। मैं आपको इसका, आपको कैसा ऐप ये दिखती है वो भी दिखा देता हूँ। ये दोस्तों पाई ब्राउज़र, ये देखिए लास्ट में आप देख रहे होंगे। तो अब मैं आपको वन बाई वन ये सारी ऑप्शन बताता हूँ इसमें क्या-क्या है। आपको कोई भी दोस्तों वीडियो को स्किप नहीं करना है, अगर आप स्किप करोगे तो बहुत ही इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन आप लूज़ कर जाओगे। तो सबसे पहले मैं आपको चैट पाई पे दिखाता हूँ। चैट पाई में दोस्तों आप यहाँ पे चैट कर सकते हैं सारे ग्रुप्स में। ये ग्रुप्स में आपको एक बार दिखाता हूँ कैसे आप इसमें चैट कर सकते हो। ये देखिए जैसे हमारा अर्निंग ग्रुप है, जो मेरे साथ व्यूवर जुड़े हुए हैं, ये मैं उनसे चैट कर सकता हूँ यहाँ पे। अगर आपको जनरल चैट करनी है तो यहाँ पे क्लिक करके आप चैट कर सकते हो। ये देखिए आप अपना यहाँ पे कुछ, कुछ भी आंसर टाइप कर सकते हो। जैसे मैं आपको यहाँ टाइप कर देता हूँ, when mainnet will launch. तो मेरा ये आंसर था, क्वेश्चन था, मैंने यहाँ पे कर दिया है। तो आप भी यहाँ पे चैट करके अपने क्वेश्चन आंसर के डाउट क्लियर कर सकते हो। फिर अब ब्रेनस्टॉर्म पाई, ब्रेनस्टॉर्म पाई में दोस्तों अभी ये लोड हो रहा है।
ये अभी सर्वर को ओवरलोडेड कह रहा है, वैसे भी लोड हो रहा है। Welcome to brain store Pi. यहाँ पे पाई का पूरा प्रोसेस आपको दिया हुआ है कि पाई कैसे कैसे लॉन्च हुआ, क्या क्या करना है, आगे क्या क्या होगा इसमें, ये आप इसमें एक बार गो थ्रू कर सकते हैं। आगे है माइन पाई। यहाँ से भी आप अगर आप, आप वहाँ पे ऐप में जाके इसको माइन नहीं कर रहे तो आप यहाँ से भी कर सकते हैं। अगर आप, आपका माइन एक्सपायर हो गया सेशन, यहाँ से भी आप कर सकते हैं। ब्लॉकचेन पाई, ये पाई की जब लॉन्च होगा, जब मेन नेट पे आ जाएगा तो इसकी ब्लॉकचेन भी आ जाएगी। आप यहाँ से भी ट्रेडिंग और सब कुछ माइनिंग यहाँ पे से भी कर सकते हो। ये मैं आपको दिखाता हूँ एक बार। ये देखिए दोस्तों, यहाँ पे आपको पूरी जैसे हमारा ब्लॉकचेन पे हमारा अकाउंट अभी क्रिएट हुआ तो उसमें ये सारी कॉन्फ़िगरेशन आ रही है कि कैसे कैसे वो अकाउंट क्रिएट हुआ, क्या क्या मिला है हमें। मैं आपको दिखाऊंगा हमें क्या मिला है अभी अकाउंट क्रिएट करने पे। तो चलते हैं इसको भी बैक। तो अभी इससे बैक आ जाएंगे डेवलपर, अब इसके डेवलपर पोर्टल पे आज हम आ गए हैं। इसमें भी आपको कि ये कैसे डेवलपर हुआ, इसका डेवलपर पोर्टल में क्या क्या है, सारा इसका क्या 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 कॉन्फ़िगरेशन है, वो आपको सारी यहाँ मिलेगी। फिर दोस्तों हमारे लास्ट दो important topic wallet and KYC. फिर हम KYC पे क्लिक करते हैं। अब आपको KYC में दिखाता हूँ कि KYC कैसे होगी। Share information with Pi KYC, Pi KYC requesting you to follow following data और permission, authenticate user name role, तो इसको अलाउ कर देंगे हम। अभी देखते हैं KYC के लिए ये क्या क्या अवेलेबिलिटी क्या क्या मांगता है। Sorry we reach the current participation limit. दोस्तों KYC में अभी क्या था कि इंडिया में पाई ने सिर्फ हंड्रेड व्यूवर्स को ही अलाउ करा था KYC करने के लिए, तो वही सिर्फ KYC कर पाए हैं, सिर्फ हंड्रेड व्यूवर्स के लिए थी। अभी और को KYC करने का परमिशन पाई ने नहीं दी है, तो आप इसको चिंता ना करें। जैसे ही पाई पाई परमिशन अलाउ करेगा KYC करने की, मैं आपको सबसे पहले अपडेट कर दूंगा, सबसे पहले वीडियो आपको यहाँ मिल जाएगी। तो इसलिए अभी KYC होना पॉसिबल नहीं है। तो चलते हैं, ये देखिए सी you soon, चलते हैं बैक। अब मैं आपको वॉलेट दिखाता हूँ, Wallet kaise generate hoga. तो यार दोस्तों अनलॉक विद फिंगर, आपको फिंगर अपना ज़रूर करना है। ये देखिए दोस्तों पी आई टेस्ट नेट में मेरे को हंड्रेड पाई, ये सिर्फ टेस्टिंग स्टेज है, आपको यहाँ पे दो दिखेंगे। पी आई मेन नेट, जब पी आई मेन नेट पे लॉन्च हो जाएगा तो यहाँ पे आपको pi mainnet क्लिक करना है और यहाँ पे आपका जितना टोटल बैलेंस है, let's suppose मेरे पास फाइव थाउजेंड समथिंग बैलेंस है, वो मेरे को यहाँ शो होना शुरू हो जाएगा। फिर मैं उसकी ट्रेडिंग करना शुरू कर सकता हूँ। जो दोस्तों मैंने लॉक करे होंगे वो शो नहीं होंगे, जो मैंने अनलॉक पोर्शन होगा वो यहाँ शो हो जाएगा और फिर मैं उसकी ट्रेडिंग कर सकता हूँ, किसी को सेंड कर सकता हूँ, रिसीव कर सकता हूँ। अभी मैं आपको सेंड और रिसीव करके दिखाता हूँ एक डेमो पर्पस के लिए।
जैसे मैं गया टेस्ट नेट में, तो दोस्तों अब मैं आपको ये बताऊंगा कि आपको जिसको आपको सेंड करने हैं या जिस किसी से आपसे रिसीव करने हैं उसको आप अपना एड्रेस कैसे शेयर करोगे। आपका जो एड्रेस होगा, जैसे मेरा अभी एड्रेस है, मेरा एड्रेस ये वाला है, यहाँ पे क्लिक करूँगा ये कॉपी हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, तो अब आप, आपको हिस्ट्री दिखाता हूँ मेरे को किसने पाई सेंड करे। अभी देखिए वॉलेट क्रिएट हुआ है, मेरे को हंड्रेड पाई मिले हैं। तो मैं आपको इसको सेंड और रिसीव करने की टेस्टिंग भी करके दिखाता हूँ। तो अभी अगर मेरे को किसी को सेंड करने हैं तो मेरे को उससे एड्रेस लेना होगा। वो व्यूअर अपना एड्रेस कहाँ से देगा, यहाँ से कॉपी करेगा। ये वाला देखिए दोस्तों, ये कॉपी कर कॉपी करोगे, अगर आप, आप अपना एड्रेस ये वाला किसी और को दोगे तो आपको पाई आ सकते हैं। अगर आप किसी से एड्रेस लेते हो आप उसको पाई सेंड कर सकते हैं। तो मैं अभी किसी से एक एड्रेस लेता हूँ और उसको आपको पाई सेंड करके दिखाता हूँ कैसे सेंड होते हैं। तो ये देखिए दोस्तों, अभी मैंने एक एड्रेस किसी से ले चुका हूँ। मैं आपको पाई सेंड करके दिखाता हूँ कैसे सेंड होते हैं। सेंड पे क्लिक करेंगे, यहाँ पे आपको रिसिप्ट रिसिपेंट एड्रेस टाइप करना होगा। ये जैसे मैंने एड्रेस लिया है, अमाउंट आपको कितने पाई सेंड करें, जैसे मैं आपको उसको टेन पाई सेंड कर रहा हूँ, और मिनिमम फीस जो लगेगी ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो वन लगेगी। तो ये देखिए यहाँ पे मेंशन है। तो मैं यहाँ पे लेट्स सपोज मैं फिफ्टी सेंड करना चाहता हूँ, तो मैं इसको सेंड कर देता हूँ। तो ये सेंड हो रहे हैं। तो ये देखिए दोस्तों, ये सेंड हो चुके हैं। अब आप मेरा बैलेंस देखोगे तो ये देखिए forty nine point nine nine रह चुका है। फिफ्टी मैंने सेंड करे और ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो वन इसकी ट्रांजैक्शन फीस चार्जेस लगे हैं। तो मैं आपको हिस्ट्री में दिखाता हूँ कि कैसे सेंड हुए हैं। ये देखिए दोस्तों, फिफ्टी सेंड हो चुके हैं और ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो वन इसके ट्रांजैक्शन चार्जेस लगे हैं। तो ऐसे आप किसी को पाई सेंड कर सकते हो और आप रिसीव कैसे कर सकते हो, मैं अब आपको वो रिसीव करने का भी बताता हूँ। आपको ये वाला एड्रेस अपना कॉपी करना है और जिससे आप पाई मंगवाना चाहते हो उसके साथ शेयर करना है। तो मैं आपको आपको दिखाता हूँ मंगवा के कि आपको कैसे यहाँ पे शो होंगे। तो ये देखिए दोस्तों, अभी मैंने अब जिसको मैंने फिफ्टी पाई सेंड करे थे, मैंने उसको रिक्वेस्ट करी है कि आप मुझे मेरे फिफ्टी पाई सेंड कर दें। तो अभी वो सेंडिंग कर रहे हैं। तो यहाँ पे आप देखना मेरा बैलेंस अभी चेंज हो जाएगा। तो एक बार हिस्ट्री में चलते हैं, देखते हैं हमें पाई रिसीव हो चुके हैं कि नहीं। तो ये देखिए दोस्तों, फिफ्टी पाई रिसीव हो चुके हैं। आप देखो जो ग्रीन है वो आए हुए हैं, जो रेड है वो गए हुए हैं। तो अब आप देखना मेरा बैलेंस कितना हो चुका होगा। ये देखिए 99.99 मेरा बैलेंस हो चुका है। ऐसे आप पाई सेंड और रिसीव कर सकते हैं।
जैसे अब ये टेस्टिंग है सिर्फ दोस्तों, आप भी जैसे पाई अपना वॉलेट जनरेट क्रिएट करोगे तो आपको भी हंड्रेड पाई मिल जाएंगे। ये टेस्टिंग फेज में वो टेस्टिंग के अकॉर्डिंग दिखा रहे हैं कि आप कैसे पाई सेंड और रिसीव कर सकते हैं जब मेन नेट पे आ जाएगा। जब पाई मेन नेट पे आएगा तब आप यहाँ से ट्रांजैक्शन कर सकते हैं, यहाँ पे आपका बैलेंस शो करेगा और ऐसे ही हम सेंड और रिसीव कर सकते हैं। तो ये था दोस्तों पाई वॉलेट को लेकर बहुत इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन। तब तक अब आपको होप आपको सारे ये स्टेप की इन्फॉर्मेशन क्लियर होगी होगी। KYC का दोस्तों जैसे ही अपडेट आता है मैं आपको KYC का बता दूंगा। और दोस्तों अगर आप भी टेस्टिंग के पर्पज़ से पाई सेंड और रिसीव करके देखना चाहते हो, मैं अपना ये एड्रेस आपको कमेंट बॉक्स में दे दूंगा। आप कमेंट बॉक्स में अपने मेरे को अपने पाई टेस्टिंग के लिए सेंड कर सकते हैं, मैं आपको वापस भी सेंड कर दूंगा। वो घबराना मत दोस्तों, क्योंकि ये सिर्फ टेस्टिंग पर्पज़ है तो इसलिए इस, इसमें डरने की कोई ज़रूरत नहीं है। टेस्टिंग पर्पज़ के आप मैं अपना पाई एड्रेस आपको कमेंट बॉक्स में दे दूंगा, आप इसकी पूरी टेस्टिंग करें, दिल खोल के करें। और दोस्तों अगर आपने पाई ऐप अभी तक डाउनलोड नहीं करी है तो उसका डाउनलोड करने का लिंक भी मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा और कमेंट बॉक्स में दे दूंगा, वहां से जाके डाउनलोड करें। और दोस्तों शुरू हो जाएं अपनी पाई की जर्नी को, क्योंकि इसमें बहुत जल्दी बहुत सारे लखपति करोड़पति बनने वाले हैं। तो इसी के साथ चलिए चलते हैं हमारी मेन ऐप पे। तो ये दोस्तों आगे हम अपनी पाई की मेन ऐप पे, ये देखिए मेरे पास five thousand two hundred forty seven Pi show कर रहे हैं। तो मैं आपको अब इसकी कन्फिग्रेशन बताता हूँ कैसे कैसे है। मेन नेट दोस्तों अगर हम क्लिक करेंगे तो ये your main net balance preview, ये आपको ऐसा प्रीव्यू शो करेगा। अब ये ऐसा क्यों शो कर रहा है दोस्तों, इसका एक लॉजिक है। अनवेरीफाइड बैलेंस जो है थ्री नाइन ज़ीरो वन है, ये वाला अनवेरीफाई आपको शो करेगा। और transfer balance to main net है वन थ्री फोर फाइव। ये दोस्तों इसलिए है क्योंकि हमने जो लॉक करा हुआ है वो ये वाला है थ्री नाइन ज़ीरो वन, और जो अनलॉक है वो transfer balance to main net है। अब आपको लॉकअप के लॉकअप पे अगर आप जाके देखोगे तो मैंने क्योंकि नाइन्टी परसेंट इसका लॉक करा हुआ है तो इसीलिए दोस्तों ये मेरे को वहाँ पे ऐसे दिखा रहा है। अब मैं आपको फिर वहीं पे लेके चलता हूँ। तो ये दोस्तों ये देखिए, अब मैं फिर वहीं पे आ गया हूँ आपको समझाने के लिए। अनवेरीफाई ये अप्रोक्सीमेटली चार हज़ार मेरा बैलेंस इसलिए शो करता है क्योंकि ये हमने लॉकअप करा हुआ है और ट्रांसफर मेन नेट पे ये दिखा रहा है, तो इसीलिए आपको भी ऐसे दिखाएगा। आप इसको चेक करें। फिर भी दोस्तों आपको कोई डाउट होगा, कोई क्वेश्चन होगा, मेरे को कमेंट करें। और दोस्तों पाई आप वॉलेट की टेस्टिंग ज़रूर कर लें, अपना वॉलेट एक्टिवेट ज़रूर कर लें। कुछ भी आपको इशू आता है मेरे को कमेंट करें, मैं आपको उसका हंड्रेड परसेंट रिप्लाई करूँगा। तो इसी के साथ ये था बहुत ही इंपॉर्टेंट नया अपडेट पाई को लेके। और दोस्तों पाई की एनिवर्सरी चौदह तारीख को आ रही है, चौदह मार्च को। उस दिन बहुत बड़ी अनाउंसमेंट आने वाली है। आप हमारे चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कर लें ताकि कोई भी वीडियो मिस ना कर पाए। तो मिलते हैं ऐसी एक और इंटरेस्टिंग वीडियो में, तब तक आप देखते रहिए और अपना प्यार देते रहिए। Thank you.